Article 370 movie कहानी का आरंभ 5 अगस्त 2019 में राज्यसभा में बिल पेश होने के बाद मचे घमासान से होती है। वहाँ से कहानी वर्ष 2016 में कश्मीर में आती है। आईनबी अधिकारी यूनी अक्सर Yamigautam Yami Gautam अपने वरिष्ठ की अनुमति के बिना हिजबुल कमांडर को मारने के लिए मिशन में सफल रही है। उसके बाद कश्मीर की खूबसूरत वादियों में हिंसा भड़क उठती है। हालात बेकाबू हो जाते हैं। जूनी पर कार्रवाई होती है। घटना कार्यक्रम पर मोड़ लेते हैं। पीएमओ सेक्रेटरी राजेश्वरी स्वामीनाथ अनुच्छेद 370 के निरस्त्रीकरण के कार्यान्वयन से पहले कश्मीर घाटी में संघर्षपूर्ण अर्थव्यवस्था को खत्म करने और आतंकवाद का मुकाबला करने के उद्देश्य से गोपनीय मिशन के तहत जूनी को नियुक्ति करती है। जूनी कश्मीर में सुरक्षा व्यवस्था के लिए चुनौती बने अलगवादियों और पत्थरबाजों की बिल्डिंग करने वाली की कमरों तोड़ने का काम करती है। उधर कानूनी विवादों की मदद से राजेश्वरी अनुच्छेदों को रद्द करने की बारीकियाँ पर काम कर रही होती है, जिससे सरकार संसद में अपना पद मजबूती से रख सके। इसके लिए उसे प्रधानमंत्री और गृह मंत्री का पूरा समर्थन मिला हुआ है। इस बीच 14 फरवरी 2019 को पुलवामा हमले में शहीद हुए 40 जवान की शहादत सभी को झकझोर देती है। ऐतिहासिक भूल सुधार पर बनी अहम फिल्म। निर्देशक आदित्य सुनहरा ने अहम विषय पर महत्वपूर्ण फिल्म बनाई है। Article 370 का नाम, Article 370 का जन्म कैसे हुआ? फिल्म के आरंभ में अभिनेता अजय देवगन की आवाज़ में इसकी पूरी जानकारी दी गई है। सत्तर साल पुराना इसी ऐतिहासिक गलत को सुधारने के लिए सत्तर साल पुरानी इस ऐतिहासिक गलती को सुधारने के लिए किस स्तर की सतर्कता और तैयारी की गई, फिल्म उस मामले में बेजोड़ है। मध्यांतर से पहले फिल्म कश्मीर में व्यस्त तनाव, भ्रष्टाचार और आतंकवादी गतिविधियों के जरिए वहां के हालात से परिचित कराती है। किस प्रकार से भाड़े के पत्थरबाजों को आईएसआई का समर्थन और फंडिंग मिल जाता है। इस अनुच्छेद की आग को अपनी रोटियों सेक सकते हैं।
रोटियाँ सेक रहे हैं राजनेता। आग में अपनी रोटियाँ सेक रहे हैं राजनेता। किस तरह अपनी रोटियाँ सेक रहे हैं राजनेता। किस प्रकार से जम्मू कश्मीर के दुश्मन बने बैठे हैं। फिल्म में इन पहलू को बहुत गहराई और गंभीर के साथ दिखाया है। मध्यांतर के बाद अनुच्छेद 370 हटने के रास्ते में आने वाली सैद्धांतिक रुकावट को भी फिल्म में बाहरी बारीकी से बताया है। यह तकनीकी पक्ष जटिल है, लेकिन महत्वपूर्ण है। फिल्म के संवाद भी मरकर है, बीच बीच में कश्मीरी भाषा का पुष्ट स्थानीय का एहसास देते हैं। कलाकारों ने अभिनय से कथाओं को किया रिपोर्ट। जूनी अधू उन अधिकारियों का प्रतिनिधि करती है जो अपनी जान जोखिम में डालकर देशवासियों को समर्पित करते हैं। वह खुद अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के सुभोगी ऐसे जूनी के दर्दन और संवेदनाओं को संजीवनी से दर्शाया है। उन्हें एक एक्शन करने के लिए मौका मिला। पीएमओ अधिकारी की किरदार में priyamani आत्मविश्वासी लगती है। दोनों अभिनेत्री और उनके साथ सहयोगी भूमिका में आए कलाकार अपनी परम से बंधे में सफल रहते हैं। कश्मीरी नेता और पूर्व प्रधानमंत्री की भूमिका में राज जूटी कमांडर यश और चौहान की भूमिका में खार खाली और भूमिका में राज अरुण प्रधानमंत्री बने। अरुण गोविंद और गृह मंत्री की भूमिका में किरण कर्माकर अपनी परिणाम के साथ कहानी की रोचकता बरकरार रखते हैं। फिल्म का बैकग्राउंड संगीत कहानी साथ सुरसंग है। कश्मीर के दुश्मनों को बेकाम करते हुए विषय की गहराई में उतरी है article 370 movie. Political drama film है, जिसमें जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 हटने से पहले और बाद के घटना कार्यों के साथ इसे हटाने की ज़रूरत को दिखाया गया है। फिल्म में yamigautam ने आईबी अधिकारी की भूमिका निभाई है, जबकि priyamani पीएमओ की अधिकारी बनी है। अरुण गोविंद प्रधानमंत्री की भूमिका में है, जबकि किरण कर कर्नापक ने जबकि किरण कर्नामक जबकि किरण कर्माकर ने गृह मंत्री का किरदार निभाया है। फिल्म में एक डायलॉग है कि अगर अमेरिका पाकिस्तान को अरबों रुपए देता है, ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए पाकिस्तान उसे ढूँढने का नाटक करेगा, पकड़वाया नहीं है ताकि उसकी कंपेन चलती रही है। यही हालात घाटी में है। कश्मीर को सबसे ज़्यादा फंडिंग केंद्र से मिलती है ताकि वहाँ पर अमन रहे।
विकास हो, लेकिन वहाँ से शीर्ष राजनीतिक भ्रष्ट ब्यूरोक्रेट बड़े बड़े बिजनेसमैन अपनी अपनी जेबें गर्म करने के लिए कश्मीर की विवादास्पद इकानमी का फ़ायदा उठा रहे हैं। वो अमन हासिल करने का नाटक करेंगे, लेकिन होने नहीं देंगे। अनुच्छेद 370 की वजह से हर कोई उनके नियंत्रण में है। यही कश्मीर के हालात को बताने के लिए काफ़ी है। इन मुश्किल हालात में अनुच्छेद 370 हटने को लेकर सरकार ने किस घोपनी नीति से योजनाबद्ध तरीके से काम किया है, यह फिल्म उसके बारे में गहराई से जानकारी देता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देता है। पाँच अगस्त 2019 को मोदी।